So hello guys and welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लोग जो हैं वो किस वजह से सोते हुए खर्राटे लेते हैं। तो शुरू करते हैं। तो अगर मैं आपको कहूं कि क्या आपको कोई खर्राटा लेता हुआ इंसान याद है, तो मुझे उम्मीद नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि आपका पाला कभी ना कभी किसी खर्राटे लेने वाले इंसान से जरूर पड़ा होगा। तो ऐसे खर्राटे लेने वाले इंसान के साथ वक्त बिताना और खासकर उनके आसपास रहकर सोने की मतलब कि नींद लेने की कोशिश करना सच में किसी गुनाह की सजा से कम नहीं होती। और रही बात हमारी नींद की, तो हमारा उससे दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होता है, बल्कि खर्राटे लेने वाले इंसान को देखकर हमें उस पर दया भी आता है और कहीं ना कहीं हमारे मन में ये भी ख्याल आता है कि आखिर इसके खर्राटे को किस तरह से बंद किया जाए। तो अब मैं आपको बताता हूं कि सोते समय नाक से आवाज़ क्यों आती है। तो यह एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसे कि एक नॉर्मल प्रॉब्लम के रूप में देखा जाता है, लेकिन इसे जितना नॉर्मल प्रॉब्लम समझा जाता है ना, ये उतना ही खतरनाक हो सकता है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि kharrate kyu aate hai. तो वजह की बात करें तो खर्राटे लेना एक तरह का डिसऑर्डर होता है जिसे sleep apnea कहा जाता है। कभी कभी खर्राटे की आवाज़ इतनी तेज हो सकती है कि खुद खर्राटे लेने वाला इंसान अपनी खर्राटे से चौंक कर जग सकता है। और ज़्यादातर मामलों में खर्राटे लेने वाले इंसान को खुद नहीं पता होता कि वह खर्राटे लेता है। खर्राटे को नींद के डिसऑर्डर के साथ जोड़ना आम बात है। इसे O S A मतलब कि ऑब्स्ट्रक्टिव sleep apnea कहते हैं। इसे सामान्य भाषा में sleep apnea snoring भी कह सकते हैं। और ये जरूरी नहीं है कि हर खर्राटे लेने वाले इंसान को O S A ही है, लेकिन अगर खर्राटे के साथ कोई और भी सिम्टम्स दिखाई देते हैं तो उसे डॉक्टर्स को दिखाने में बिल्कुल भी देरी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आगे चलकर इंसान को किसी बड़ी बीमारी में जकड़ सकता है। तो अब बात करते हैं कि खर्राटे किन किन वजह से होती है। तो जब मुंह और नाक के अंदर से ऑक्सीजन मतलब कि सांस जाने का रास्ता बहुत कम हो जाता है या फिर बंद हो जाता है, तब ऐसे समय में खर्राटे होने के चांसेस होते हैं। और इस तरह की सिचुएशन पैदा होने के कुछ चांसेस हैं, जैसे कि मोटापा ज़्यादा होना। ज़्यादातर kharrate aana का कारण मोटापा होता है, क्योंकि मोटापा बढ़ने की वजह से गर्दन का मांस जो है वो बढ़ जाता है और इसी मांस की वजह से श्वास नली दब जाती है और इसी मांस की वजह से खर्राटे होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और इंसान जोर जोर से खर्राटे लेने लगता है। और भी बहुत सी वजह है खर्राटे आने के, जैसे कि ज़्यादा शराब पीना, मांसपेशियां कमज़ोर होना, गलत तरीके से सोना, सर्दी जुकाम होना, श्वास नली पतला होना, अनुवांशिकता की वजह से और नाक की विकृति बनावट की वजह से, और भी बहुत से वजह है जिनकी वजह से खर्राटे होते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं आप सभी को इससे भी अच्छे वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।